हे अनस्टॉपेबल्स, नमस्ते सभी को। तो कैसे हो सारे? बढ़िया, मैं बहुत बढ़िया। सॉरी यार गाइस, 2 महीने से वीडियो नहीं आ रहे थे, हेल्थ इशू चल रहा था बहुत गंदा वाला। सो आज हम लोग आ गए रिव्यू लेके Bajaj Pulsar 220F the legend. तो आपको तो पता ही यार कि ये डिसकंटिन्यू हो गया, तो रिव्यू क्यों ला रहा है? Because ये अभी भी मिल रहा है। वो कैसे मिल रहा है, इसका रिव्यू स्टार्ट करते हैं। Let's do it.
When I see you dancing, I'm like, hola, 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 hola. With your move fancy, make me wanna hola, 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 hola. I got your attention, spending that moolah, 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 moolah.
Front look की बात करूँ, फ्रंट प्रोफाइल कुछ ऐसा दिखता है और यहाँ पे साइड मिरर्स फोल्डेबल वाले रहेंगे अपने को एंड बजाज का लोगो आप देख सकते हो एंड वाइज़र ब्लैक टिंटेड में आपको मिल जाएगा और ग्राफिक्स आप देख सकते हो, ग्राफिक्स आपको मिल जाएगा एंड यहाँ पे the legend headlight आपको मिल जाता है और यहाँ पे पायलट लैम्प्स आपको मिल जाएंगे, प्रोजेक्टर सेटअप आपको मिल जाता है और यहाँ पे हैलोजन ही मिल जाएगा। I wish यार जब 2020 था ये सब LEDs कर देते और इसमें भी मैं डिसअपॉइंटेड हूँ because वही से नॉर्मल बल्ब इंडिकेटर्स है। जब 220 रहता है यार तो 2020 में एटलीस्ट LEDs दे देते तो यार कितना मज़ा आ जाता। और यहाँ पे ग्रिल, लेजेंडरी ग्रिल और कुछ ऐसा दिखता है इसका डूम और front mudguard, telescopic suspension आपको मिल जाएगा। और टायर्स की बात करूँ, MRF के टायर्स आपको मिल जाता है और इसकी मैं टायर साइज़ की बात करूँ तो 90 बाई 90 17 इंचेस का आपको टायर्स मिल जाता है। और डिस्क भी दिखा देता हूँ वैसे, डिस्क और ये आता है सिंगल चैनल ABS के साथ और टेलीस्कोपिक फोक्स आपको मिल जाता है। डिस्क की बात करूँ 280 mm का डिस्क अपने को फ्रंट में मिल जाएगा और रेयर में बता दूंगा 230 mm का डिस्क, वो तब बात करेंगे। साइड प्रोफाइल में, साइड प्रोफाइल में यही है। और यहाँ पे मेन चीज़ यार, यहाँ पे सेमी फेयरिंग आपको देखने मिल जाता है। जो भी 150 सीरीज़ है वो उसमें फेयरिंग नहीं आता है, वही बाइक रहता है बट इसमें फेयरिंग रहता है। सो यही एक लेजेंड है, लेजेंड की पहचान यही है, सेमी फेयरिंग आपको देखने मिल जाता है। पता नहीं यार ये मैं 220 कब खरीद पाऊँगा, I don't know. So 250F I think so वो मैं ख़रीद सकता हूँ। सो ये तो यार सपना का सपना ही रह जाएगा, पता नहीं कब खरीदेंगे। और चलो बात मेरी रहने दो। वैसे ग्राफिक्स आप देख सकते हो, यहाँ पे पूरा एक शेप जाता हुआ पल्सर का ब्रांडिंग आप देख सकते हो, 3D लोगो आपको मिल जाता है। और टैंक की बात करो, 15 लीटर्स का टैंक आपको मिल जाता है। वैसे यार आपने बाइकर नीलाद्री का वीडियोस देखे होंगे उनका, यार उनका ना टैंक में 17 लीटर का टैंक, <laughs> 17 लीटर का फ्यूल आ जाता था, पता नहीं कैसे आ जाता था। उनके वीडियोस देखो। अभी उनका चैनल का नाम अभी हो गया है moto tuner Niladri I think so. So देख लो 17 लीटर्स का टैंक है बट यहाँ पे बजाज जो केम करता है 15 लीटर्स का टैंक, उनके हिसाब से यार वही हाईवे पे जाएंगे वही 40-45 आराम से दे देगा। वैसे तो सिटीज़ में आप चला रहे हो तो 40 के आसपास तो दे ही देगा। एंड यहाँ पे टैंक पैड आपको मिल जाता है और गार्ड्स आपको मिल जाते हैं, बम्पर्स आप बोल सकते हो, लेग गार्ड्स भी आप बोल सकते हो। और यहाँ पे इंजन कॉल आपको मिल जाएगा, साइड स्टैंड डबल स्टैंड दोनों आपको मिल जाते हैं। 5 speed manual gear box आपको मिल जाता है। वैसे यार ये भी अधूरा ही रहेगा, 6 स्पीड 6 स्पीड 6 स्पीड बोल के यार वही 5 पे अटक गए बजाज वाले। और यहाँ है the beast, 220 cc engine है। इंजन की बात करते हैं, यहाँ पे हमें मिल जाता है 220 cc engine, max power produce करते हैं 20.11 bhp at 8500 RPM और टॉर्क प्रोड्यूस करते हैं 18.55 Nm at 7000 RPM। और ये ऑब्वियसली BS6 engine है और डिजिटल ट्विन स्पार्क इग्निशन के साथ आता है। ऑयल कूल्ड है, हम लिक्विड कूल्ड जो भी है आ जाना चाहिए था। यहाँ पे आप देख सकते हो ऑयल कूल्ड, सो यही है। और गियर्स की बात करूँ, 1 डाउन और 4 अप, वही सीन है इसमें। और यहाँ पे कार्बन फिनिशिंग काइंड ऑफ यहाँ पे डिज़ाइन दिया हुआ है, ग्रिल आप देख सकते हो। और मेन चर्चे यार सीट के होते हैं पल्सर के, जो भी वेरिएंट्स है, 150 हो गया, 180 हो गया, 220 हो गया, सीट्स बहुत बड़े होते हैं और वो इतना कंफर्टेबल होते हैं कि यार लॉन्ग टूर भी कर सकते हैं आप, जैसे बाइकर नीलाद्री करते हैं, सो वो कितना भी खींचो उनको ज़्यादा प्रॉब्लम होता ही नहीं है। और यहाँ पे आ जाते हैं सीट की बात करो तो यार आप देख सकते हो पिलियन और राइडर आराम से बैठ जाएंगे, कोई इश्यू नहीं रहेगा। और ग्रैब ग्रिल आप देख सकते हो और फुट पेडल्स वही रबर्स के रहेंगे। एंड बैक टायर की बात करूँ तो यहाँ पे MRF के टायर्स वही मिल जाते हैं। और इसकी मैं टायर साइज़ की बात करूँ तो 120/80 7 इंचेस के आपको टायर्स मिल जाते हैं। और डिस्क आप देख सकते हो, डिस्क की बात मैंने पहले ही कर दी थी, सो यहाँ पे आप देख सकते हो सिंगल चैनल ABS ही आपको मिलता है। ये रेयर लिफ्ट प्रोटेक्शन है, ये आप सिंगल, ये आप ABS मत मानना। सो यस वही है। ग्रिप्स आप देख सकते हो, बहुत अच्छा ग्रिप्स ये प्रोवाइड करते हैं। और ये नाइट्रॉक शॉक अब्जॉर्बर्स आपको मिल जाते हैं और better for better suspension. And ये है इसका साइलेंसर एग्जॉस्ट आप बोल सकते हो, 220F की ब्रांडिंग आप देख सकते हो स्टिकरिंग में। और ये है LED tail light, the legendary LED tail light. इसका क्या यार कोई तोड़ नहीं है, इतना तगड़ा वाला ब्राइटनेस फेंकता है ना, इतना कितना भी लंबा रहने दो यार, 1 किलोमीटर 1.5 किलोमीटर का लंबा रहने दो, नाइट में आपको दिख जाएगा ये ब्रेक मारेंगे तो। और वही आपको मिल जाते हैं टर्निंग इंडिकेटर्स एंड रिफ्लेक्टर आप बोल सकते हो, सारी गार्ड आपको मिल जाता है। सो वैसे यार लेडीज़ फुटरेस्ट आपको जब ख़रीदते हो ना तब ये लग के आ जाएगा, so no worries. Chain drive आपको मिल जाता है। और बैक टायर की तो मैं बात बता ही दिया मैंने। सो राइट साइड का व्यू कुछ ऐसा दिखता है, ब्रेक आप देख सकते हो एंड फुट पेडल्स, यस वही है, वही डिज़ाइन आपको रिपीटेड मिल जाता है। और यहाँ पे मैं कंसोल की बात करूँ, कंसोल आपको कुछ ऐसा दिखने वाला है। बहुत सारे फैंस है यार Pulsar 220F के जो कंसोल के लिए ही मरते हैं, एनालॉग प्लस डिजिटल दोनों मिल जाता है हमें। वैसे ये चालू करके तो दिखाई देता हूँ मैं। और क्लच आप देख सकते हो, क्लच पासिंग टॉर्च आपको मिल जाएगा, टर्निंग इंडिकेटर्स आपको मिल जाते हैं, अपर लोअर और हॉर्न मिल जाता है, और engine kill switch and power starter आपको मिल जाता है, थ्रोटल, ब्रेक, फ्रंट ब्रेक और what is handle guards भी आपको मिल जाते हैं। ये लेजेंडरी है, मतलब मैं जब से 220 निकला है मैं बचपन से देख रहा हूँ यार, यही सब मॉड्यूल यही सब चालू है, I mean देते हैं। एंड यहाँ पे कीज़ आप देख सकते हो। हाँ मैं बोलता हूँ कीज़ चेंज हो गए because V shape में आते थे कीज़। सो यही एक बार चालू करके भी दिखा देता हूँ आपको क्या क्या मिलता है। Full swipe up, analog plus digital दोनों मिल जाता है हमें, और RPM limit आपको मिल जाता है, RPM आपको देख सकते हो, एंड स्पीड, ट्रिप और ABS का लाइट आप देख सकते हो, रीसेट, ट्रिप 1 यहाँ पे दबाएंगे, ओडो आपको मिल जाता है, ट्रिप 1 ट्रिप 2 आपको मिल जा रहा है, और yes that's it. MT2 fuel वो सब वगैरह तो मिल ही जाते हैं, और कार्बन फाइबर फिनिशिंग में आप देख सकते हो यही सब है, और क्लिप ऑन काइंड ऑफ आपको ये मिल जाता है हैंडल बार्स, और हाँ हॉर्न भी सुना देता हूँ वैसे, खतरनाक लाउड है, एक बार और खतरनाक लाउड है गाइस। <laughs> मैं तो बचपन से देख रहा हूँ यार यही हॉर्न, मतलब इसी बेस में हॉर्न आपको मिल जाता है। इंजन आप देख सकते हो, मस्त लुकआउट है। वैसे यार चालू करके भी देखते हैं कि कैसा साउंड आता है और देख लेते हैं। एंड यहाँ पे मैं चालू कर दिया हूँ। वैसे एक बार माइक एक बार निकाल के देखता हूँ, तो टर्निंग इंडिकेटर्स भी दिखा देता हूँ आपको, लाइट्स और टर्निंग इंडिकेटर्स। ये ना फील सब में नहीं आता है। RPM metre देखो कैसा रेज हो रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो सब डिटेल्स जो भी है, डिस्टेंस एम्प्टी मिल जाता है, एवरेज जो भी रहेगा वो सब मिल जाता है, और ABS का लाइट, टर्निंग इंडिकेटर्स आपको मिल, ल्यूटर का लाइट आपको मिल जाता है। फील देखो यार कितना मस्त है फील। Pulsar 220f के डायमेंशंस और कैपेसिटी की बात करो, लेंथ आपको मिल जाएगा 2035 mm, विड्थ आपको मिल जाएगा 750 mm, हाइट आपको मिल जाएगा 1165 mm, और फ्यूल टैंक मैंने बता दिया था कि 15 लीटर्स, हाँ बट 70 लीटर्स पता नहीं कैसे आ जाता है। सो यहाँ पे ग्राउंड क्लियरेंस आप देख सकते हो 165 mm आपको मिल जाता है, व्हील बेस आपको मिल जाता है 1350 mm, कर्व वेट इसका मिल जाता है 160 mm, जो ठीक ठाक है, मतलब फेयरिंग सेमी फेयरिंग बाइक के हिसाब से 160 kg is good enough. वैसे फ्रेंड्स इसकी मैं प्राइसिंग की बात करूँ जो है Bajaj Pulsar 220F सो इसका प्राइसिंग निकल के आ जाता है 1,50,000। सो ये ऑन रोड प्राइसिंग है गाइज। इसमें बहुत सारे कलर्स है वैसे, ब्लू में है, रेड में है और वाइट में भी है। सो रेड यार बहुत सारे लोग ख़रीदते हैं। सो मुझे पर्सनली रेड कलर बहुत पसंद है। हाँ वैसे मैंने बोला था वीडियो के स्टार्टिंग में कि यार बाइक कैसे मिलेगा, ये तो डिसकंटिन्यू हो गया। मैन्युफैक्चर में बचे हुए पीसेस जो भी है गाइस, बहुत सारे लोकल स्टोर्स में अवेलेबल है, जो what is है मल्टी ब्रांड शोरूम से अभी भी अवेलेबल है। वैसे आपको ये वाला Bajaj pulsar 220f आपका सपना है, ख़रीदना है, तो डिस्क्रिप्शन में ये शोरूम का डिटेल्स मैं दे दूंगा। आप अगर अंधेरी मुंबई में रहते हो सो आप ये परचेज़ कर सकते हो, आप बुकिंग कर सकते हो। इनके पास स्टॉक है अभी भी। सो अगर मेरे जैसा यार आपको भी Bajaj pulsar 220f एक सपना है, ख़रीदना चाहते हो, तो डिस्क्रिप्शन में नंबर और जो भी रहेगा डिटेल्स मैं दे दूंगा, आप इनसे कांटेक्ट कर सकते हो, बुकिंग कर सकते हो। आप सीधा सीधा शोरूम आ जाओ, ये मल्टी ब्रांड शोरूम है वैसे। सो यस, ऐसा कुछ मिलेगा Bajaj pulsar 220f। तो यार रिव्यू कैसा लगा यार, सच में यार मैं बहुत मिस करूँगा ये 220f को। मेरा खुद का सपना था कि ख़रीदना है ख़रीदना है। अभी यार मेरे पास तो इतना 1.5 लाख रुपए तो नहीं है जो अभी के अभी मैं पे करके ले सकूँ, बट ये सपना तो सपना ही रहेगा। I think so 250 के साथ जाना पड़ेगा, because मुझे पल्सर के 250F series बहुत पसंद है, जो सेमी फेयरिंग जो भी बोल सकते हो। सो बस यार इतना ही है वीडियो के लिए। बैड न्यूज़ है मेरे लिए तो, हाँ वैसे आपके लिए तो गुड न्यूज़ है, अच्छा खासा आपको मिल जाएगा 220F। If you guys like this video, please do like, share, comment and subscribe to my YouTube channel. Be unstoppable. Peace.